हेलो स्कूरंट, MS Word में आज हम सिखेंगे कि पेज की सेटिंग किस तरह की जाती है, तो पेज की सेटिंग करने के लिए हमें वीरिस टाइप उफ चेंजिस करने पड़ते हैं, जैसे पेज के मार्जिन को सेट कर सबते हैं, पेज साइज को चेंज करना, लिया आफट ऑफ देप ग्रूप में, यहां पे एरो पे क्लिक करेंगे, फिर यहां से पेज की हम पहले मार्जिन सेट कर सकते हैं, टॉप मार्जिन लेफ्ट बॉटम राइट यहां पे मार्जिन सेट कर सकते हैं, ठीक है, उसके बार यहां पे गटर पोजिशन सेट कर सकते हैं, तो गटर पोजिश तो या तो left side लगी होती है या फिर जो है top side से की जाती है ठीक है तो हम गट्र की जो position है वो यहां से left और top से set कर सकते हैं, तो गट्र position 2 ही होती है left and top, कौन कुन से होती है left and top और यहां पर अगर आपने left choose किया है तो यहां से हम उसकी value को increase कर सकते हैं यहां पर जैसे आपकी आपकी देख सकते हैं अगर आपने यहां से spiral binding करनी है तो यहां पर हम space देंगे ताकि जब हम binding करें तो कुछ जो हमारा text है वहां से show हो जाएं कोई cut ना हो ठीक है तो यहां से बढ़र पोजिशन परें लेफ्ट अंड तॉप ठीक है मार्जिन में यहां से मार्जिन सेट कर लेंगे चारूल तरण टाइप के ठीक है और यहां से next आता है orientation तो orientation या तो अगर आपको portrait में चाहिए तो आप portrait पाहलो मैंने आप मैंने पोर्ट लेने हैं तो मैंने फोर्टेट यहां से सलेक्ट कर ली तो के पाफ आप पर पासज spoil K trajectory को शेत कर सकते हैं ठीक है उसके बाद आता है ले आउट टैब ले आउट टैब में हम हैडर हैडर कहां पे होगा कितना स्पेस पे होगा यह फूटर कितने स्पेस पे होगा पेपर के एच से तो यहां से हम वैल्यूस को इंग्रीज कर सकते हैं ठीक है फूटर की वैल्यूस को यहां से सेट करेंगे गद्र पूंप रेट करना है यह ए फिर साइज यहांपर सेट कर सकते छेपारेच सेट Kapit प्रष में फरक thli पूरी रेकिते की होुआए कि जह भी हम भीuçनिंगी इनके सब्सक्राइब के ठीक है तो जो आपने सेटिंग की हुए उसके अकॉर्डिंग आपको शो हो जाएगा तो इस तरह से पेज की सेटिंग को किया जाता है